दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा atropine injection के बारे में, तो बता ही चुका हूं, लेकिन मैं आज आपको अलग बताऊंगा infusion के बारे में, जो आपने बहुत कम देखी होंगी। हंड्रेड एम एल का infusion है एट्रोपिन सल्फेट इंजेक्शन। तो ये इंजेक्शन जब पेशेंट का हार्ट रेट साइनस ब्रेडिकार्डिया में यूज होता है, मतलब कि जब पेशेंट का thirty forty heart rate continue रहता है और वन एम एल के इंजेक्शन से अगर ये इंजेक्शन लगाते हैं और इससे भी हार्ट रेट नॉर्मल हो जाती है, फिर वैसे ही हो जाती, तो उसकी जगह वन एम एल की जगह ये बोतल लगा देते हैं कंटिन्यू, और उसको सेट कर दिया जाता है पेशेंट के अकॉर्डिंग और डॉक्टर की अकॉर्डिंग। तो इससे हार्ट रेट जो होती है नॉर्मल करने के लिए इसको यूज किया जाता है। सेकेंड इसकी यूज होता है सिक्रेशन को कम कर देता है, और थर्ड होता है जो एग्जामिनेशन में पीपल को डायलेट कर देता है। फोर्थ होता है प्री एनेस्थेसिया में, जो प्री मेडिकेशन एनेस्थेसिया में दिया जाता है उसमें यूज करते हैं। उसके बाद में एनेस्थेसिया देने के बाद में रिवर्स उसको पेशेंट को लाना पड़ता है, तो एनेस्थेसिया से बाहर में उसके हार्ट रेट को नॉर्मल रखने के में भी यूज होता है। अभी मैं जूम करके दिखा रहा हूँ एट्रोपिन या हंड्रेड एम एल की बोतल आप देख रहे हैं। उसके बाद में आपको ये बोतल, ये वन एम एल के इंजेक्शन के बारे में दिखाऊंगा। ये इसके अंदर फ़र्क है, I M I V S C use कर सकते हैं। ये आप देख रहे हो, ध्यान से देखना, I V I M S C तीनों में ये, ये इंजेक्शन यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर वही बात करते हैं कि हंड्रेड एम एल की आईवी फ्लूइड की जो infusion रखा हुआ है वो सिर्फ आईवी ही यूज कर सकते हैं। इसमें पैसे का भी फ़र्क होता है, प्राइस का भी, दोनों में फ़र्क होता है। तो दोस्तों ये दोनों के बारे में आपको मैं बता चुका हूँ। अब बात करते हैं कि एट्रोपिन के साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, मतलब what is a side effect of atropine, including जो जनरल होते हैं, ड्राइनेस ऑफ माउथ होता है, ब्लड विजन कर देता है, ड्राई आइज कर देता है, photophobia, confusion, headache, dizziness, fatigue, tachycardia. अगर ओवरडोज करते तो हार्ट रेट बढ़ जाती है, पल्पिटेशन, फ्लशिंग, यूरिनरी हेसिटेंस और रिटेंशन, कॉन्स्टिपेशन, एब्डोमिनल पेन है, abdominal distension, nausea, vomiting, loss of, तो ये सारे इसके साइड इफेक्ट होते हैं। ये हमेशा ध्यान रखना है कि बिना डॉक्टर के आप ये इंजेक्शन नहीं देना होता है। आज के लिए बस इतने। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करें।